हरियों श्री कंटकुप पाशान पूजन श्री वरदा चंडिका प्रसन्नस्व के उपलक्ष में प्रतम कंटकुप पाशान पूजन सद्गुरु श्री अनिरुद्धजी, नंदाई और सुचिद्धाता ने 16 दिसंबर 2010 को श्री हरिगुरु ग्राम में किया उसके बाद बापु के द्वारा दिगदर्शित विदिविदान के अनुसार सभी श्रद्धावानों ने अपने घर में श्रद्धा पूर्वक कंटकुप पाशानों का पूजन किया इन कंटकूप पाशाणों को बापु के मार्गदर्शन के अनुसार विशिष्ट उपासना के द्वारा गुरुकुल जुईनगर में सिद्ध किया गया था श्री कंटकूप पाशाण के रूप में मा चंडिका हमारे घर पदारेंगे और उनके चरण स्पर्श से हमारा घर हमारा जीवन पावन होगा इस श्रद्धा और विश्वास के साथ श्रद्धावनों ने अपने घर में श्री कंटकूप पाशाण पूजन किया श्रद्धावानों ने पवित्र आसन के बीचों बीच गेहु की राशी रचकर उस पर श्री कंटकुप पाशान को विराजमान किया आदीमाता चंडिका और उनके साथ श्रद्धावान का वेश पहिने सद्गुरू यह प्रतिमा श्री कंटकू पाशान के पीछे स्तापित की गई श्रद्धावानोंने मंचाही सजावड भी की थी इस पूजन में श्रद्धावानोंने सद्गुरू अनिरुद्ध बापु के द्वारा बताये गए विभिन्न मंत्रों का जाप करते हुए विभिन्न उपचार अरपन किये और श्री आदीमाता चंडिका का सुन्दर वस्तल चेहरा श्री कंटकू पाशान पर रेखांकित किया इस प्रेम भाव से कि मानो वहाँ पर स्वयम मा चंडिका ही अवतरित हो रही है चंडिका पुत्र के साथ मा चंडिका के घरपदारने का आनंद स्रद्धावनोंने खुप नाजगा कर गजर करते हुए मनाया अन्तमे सद्गुरु श्री अनिरुद्ध जी के द्वारा विरचित मा चंडिका की आर्ती सबने की बापु के निरपेक्ष प्रेम के कारण ही हमें आज मा चंडिका का पूजन यानी श्री कंटकुक पाशान पूजन करने का आउसर प्राप्त हुआ इस कृतद्नता से हर एक श्रद्धावान के मन में यही भाव था बापु मैं अंबग्य हुई हम अंबग्य है जयती मंगलाकाली पाद्रकाली कपाली तुर्गाः शमाः शिवाधात्री श्वाहात्वदा नमोसुदे नमोसुदे शिवाधात्री नमोसुदे नमोसुदे शिवाधात्री नमोसुदे पाद्रकाली नमोसुदे कपाली नमोसुदे पाद्रकाली नमोसुदे कपाली नमोसुदे दुर्गाक्षमा नमस दे, स्वाहा स्वधा नमस दे दुर्गाक्षमा नमस दे दुर्गाक्षमा नमस दे, स्वाहा स्वाहा नमस दे मंगला मंगला पैदर काली नमस दे दुर्गाक्षमा नमस दे